हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि corona virus के बाद एक hanta virus आया है, जो जिसकी जो डेथ रेट है वो कोरोना से बहुत ज़्यादा है। जहां कोरोना से तीन से चार परसेंट मामलों में मौत हुई है, जितने लोग संक्रमित हुए हैं, इन्फेक्टेड हुए हैं, उसमें से तीन से चार परसेंट के आसपास ही डेथ रेट है। बट हंता में थर्टी एट परसेंट या उससे ज़्यादा का डेथ रेट है। तो सवाल है कि ये hanta virus क्या है और ये कैसे होता है, कैसे इसको कंट्रोल किया जा सकता है, इसके क्या लक्षण हैं, कहाँ से फैला, इन सब चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। अमेरिका के सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल के मुताबिक ये जो hanta virus है, इसका एग्जैक्ट पता लगने में एक से आठ हफ्ते लग जाते हैं और अगर एक से आठ हफ्ते लग रहे हैं तो इस जितना ज़्यादा समय लगेगा उतना ज़्यादा स्थिति बिगड़ता है। अगर इसके लक्षण की बात करें तो बदन दर्द, पेट में दर्द, उल्टी, डायरिया, ये सब हंता के लक्षण हैं। सवाल उठता है कि ये जो हंता है, कोरोना का कहर अभी खत्म हुआ नहीं, दूसरा हंता आ चुका है। और यही नहीं, यूनान प्रांत, जो चीन का यूनान प्रांत है, वहाँ hanta virus से एक शख्स की मौत भी हो चुकी है। अगर सब इसका अगला सवाल हुआ कि ये फैलता कैसे है, तो अमेरिका के centre for disease control C D S के मुताबिक यह आमतौर पर आमतौर पर रोडेंट्स के द्वारा फैलता है, जिसके अंतर्गत चूहे, गिलहरी ये सब आती है। लेकिन मेनली ये चूहे से फैलता है। यदि चूहे के यूरिन, चूहे का मल या उसके लार के संपर्क में कोई इंसान आता है और उस अपने बॉडी पार्ट से अगर अपने फेस को छूता है तो वो इस virus से संक्रमित हो सकता है। hanta virus के लिए पांच स्ट्रेन की खोज की गई है जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा खतरनाक अरारा क्वारा virus है, जिसका डेथ रेट 54% तक है। इस हिसाब से यह कोरोना से ज़्यादा नुकसानदेह है। परंतु कोरोना से क्या अंतर है? जहां पे कोरोना ह्यूमन टू ह्यूमन फैल रहा है, यानी मनुष्य से मनुष्य फैल रहा है, वहीं हंता मनुष्य से मनुष्य नहीं फैलकर फैल फैलकर चूहा के संपर्क में आने से, उसके लार, उसके पेशाब, उसके टॉयलेट के संपर्क में आने के कारण मनुष्य में फैलता है। बट अभी मनुष्य से मनुष्य में फैलने की खबर की पुष्टि नहीं हुई है। कुछ एग्जाम्पल सामने आए हैं, बट अभी तक इसकी पुष्टि नहीं की जा सकी है। तो ये कोरोना से अलग कर रहा है कि कहीं ना कहीं जो खतरा है वो जब तक संपर्क में नहीं आएंगे खतरा नहीं होगा। और ख़ास करके ग्रामीण क्षेत्र में इसका खतरा ज़्यादा है, जहाँ पेड़ पौधे ज़्यादा हैं, चूहे, गिलहरी जैसी रोडेंट्स वहाँ जहाँ ज़्यादा पाई जाती है वहाँ इसके खतरे हैं।
चूहे की कई प्रजातियां हैं, जिसमें चार प्रजाति ऐसी है जिसके बारे में माना जाता है कि hanta virus को ये कैरी करती है। इसके अंदर अमेरिका में पाया जाने वाला डियर माउस जो सबसे खतरनाक है, आमतौर पर इसकी लंबाई दो से तीन इंच होती है। आंख और कान बड़े-बड़े होते हैं, शरीर पर अधिक बाल होती है, तो इसको सबसे खतरनाक माना जाता है। इसके अलावा वाइट फूडेड राइस रैट और कॉटन रैट भी इस virus को कैरी करते हैं। corona virus की तरह अभी तक कोई भी वैक्सीन या कोई भी दवा इसकी नहीं मिली है, तो यहाँ पर मरीज में अगर यह संक्रमण होता है, शुरुआती दौर में अगर पता चल जाती है तो उनका बचाव ज़्यादा आसान हो जाता है। अमेरिका में इस virus को न्यू वर्ल्ड hanta virus तथा यूरोप और एशिया में इसे ओल्ड वर्ल्ड hanta virus के नाम से जाना जाता है। और ये hanta virus पल्मोनरी सिंड्रोम के नाम की बीमारी की वजह बनता है। इसके कारण भी जिसको जो संक्रमित होता है उसको सांस लेने में तकलीफ, फेफड़े में पानी भरने जैसी लक्षण उभर कर आते हैं और अगर यह बरकरार रहा तो मौत भी हो सकती है। जनवरी 2019 में हंता से संक्रमित नौ लोग पेटागोनिया में नौ लोगों की मौत हो गई थी। उसके बाद पर्यटक को वहां जाने से आगाह किया गया था और नई रिपोर्ट के अकॉर्डिंग लगभग साठ मामले सामने आए हैं, जिसमें पचास को क्वारंटीन में रखा गया है। इसका सबसे अच्छा उपाय है, जो corona virus का उपाय है, कि अपने हाथ पांव को धो के रखें, चेहरे को बार-बार अपने हाथों से नहीं छुए। ये भी कोरोना के साथ साथ हंता से भी बचने के यही एकमात्र उपाय है। कोई भी वैक्सीन नहीं है। इम्यून सिस्टम को मजबूत रखें, डेली व्यायाम करें ताकि आपका इम्यून सिस्टम मजबूत हो। इससे जुड़े क्वेश्चन और आंसर आपको जल्द ही मिल जाएंगे।